Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. कई बार ऐसा होता है मैं अपने YouTube channel के वीडियोस रात के 1-2 बजे या फिर सुबह के 4-5 बजे भी रिकॉर्ड करती हूँ और इसके पीछे ये रीज़न नहीं है बच्चों कि मुझ पर सोसाइटी का कोई प्रेशर है कि अगर आज दी के YouTube channel पर वीडियो नहीं आएगी तो पूरी सोसाइटी रेणु कांतवाल को ताने मारेगी कि भाई आज तेरी वीडियो क्यों नहीं आई, या फिर ऐसा नहीं कि आज मैंने वीडियो अपलोड नहीं करी तो मेरे मन में डाउट आ जाता है कि मुझे सक्सेस मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, मेरा फ्यूचर में क्या होगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि टाइम पर यूट्यूब चैनल पर वीडियोस अपलोड करना, वीडियोस की फ्रीक्वेंसी मेंटेन रखना, रेगुलरिटी मेंटेन रखना, ये सब मेरी जिंदगी की प्रायोरिटी है। और जब कोई चीज़ आपकी ज़िंदगी की प्रायोरिटी बन जाती है तो आप उस काम की रिस्पेक्ट करने लगते हो, आप उस काम के प्रति 100% एफर्ट देने की सोचते हो और 100% एफर्ट देने की हर दिन कोशिश करते हो। किसी दिन अगर वो 100% अचीव ना भी हो पाए, आप अगले दिन को बेटर बनाने पर वर्क करते हो। और वही चीज़ आप लोगों के साथ है मेरे बच्चे। अगर आप लोगों को AIIMS दिल्ली जाना है तो ये आपकी ज़िंदगी की प्रायोरिटी होनी चाहिए। अगर आप लोगों को AIIMS दिल्ली जाना है तो हर एक एक्सक्यूज साइड रखते हुए आप लोगों का फोकस सिर्फ इस चीज पर होना चाहिए कि हर दिन मुझे 110% देना है। जहां तक मुझे लगता है दो कैटेगरी के बच्चे हैं जो कि बार बार मन में ख्याल लाते हैं कि एक साल में पता नहीं AIIMS जाने लायक मेहनत हो भी पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी। पहले तो वो बच्चे जो क्लास 11th में सीरियस नहीं थे, अब वो क्लास 12th में आ गए हैं। 12th की पढ़ाई के साथ साथ उनका 11th का बैकलॉग भी रह गया है, अब उन्हें समझ नहीं आ रहा है टाइम कैसे मैनेज करना है। और दूसरी कैटेगरी में आते हैं वो बच्चे जिनका 11th 12th हो चुका है, they are in dropper category, और अब वो सोच रहे हैं कि हमारे पास सोसाइटी का प्रेशर भी है। हर रिलेटिव 1-2 दिन में कॉल करके पूछ ही लेता है कि NEET की प्रिपरेशन के लिए ड्रॉप किया है, तैयारी सही तो चल रही है। एक तो दिमाग में वो चीज घूमती रहती है और दूसरी चीज सेल्फ डाउट्स भी बार बार आते हैं कि एक साल में 11th और 12th manage हो पाएगी या फिर नहीं हो पाएगी, कोचिंग जा रहा हूँ, कोचिंग का सिलेबस और सेल्फ स्टडी मैनेज हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, अगर कोचिंग नहीं कर रहा हूँ तो सिर्फ सेल्फ स्टडी से पढ़ाई हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। ये दो कैटेगरी के बच्चे हैं, पहले 11th की बैकलॉग वाले बच्चे और दूसरे ड्रॉपर स्टूडेंट, सोसाइटी के प्रेशर वाले बच्चे। बच्चों अब वो वक्त नहीं है जब आप लोग ये सोचते हुए टाइम वेस्ट करें कि मेरा कल मैं बेहतर बना सकता था लेकिन नहीं बनाया, अगर बना दिया होता तो आज ड्रॉप नहीं करना पड़ता, अगर बना दिया होता तो क्लास 12 के साथ 11 की बैकलॉग कवर करने वाली दिक्कत नहीं आ रही होती। ये वो टाइम है जब आपको सोचना है कि आज जो मुझे टाइम मिला है उस पर मैं कैसे वर्क करूं ताकि मेरा आने वाला कल अच्छा बन सके। देखो बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि तुम आखिर के 3-4 महीने में भी बहुत अच्छे से पढ़ो तभी भी तुम पूरा सिलेबस कवर कर सकते हो, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री मेहनत मांगती है और तगड़ी मेहनत मांगती है। हाँ, ये बात भी बहुत सच है कि जो बच्चा NEET की प्रिपरेशन के लिए पूरे पूरे 2 साल लगाएगा, 11th 12th दोनों सालों में बहुत अच्छे से मेहनत करेगा, जाहिर सी बात है उसका preparatory phase as compare to आप लोग जो कि एक साल में ही AIIMS दिल्ली जाने का ख्वाब दिख रहे हैं उनके कंपेरिजन में स्मूथ होगा, है ना, क्योंकि वो बच्चे पूरे 2 सालों में अपने कॉन्सेप्ट्स पर वर्क कर रहे हैं, बहुत आराम से प्रिपरेशन करेंगे, डाउट होगा तो बहुत टाइम देंगे डाउट को समझने के लिए, लेकिन तुम्हें एक ही साल में सिलेबस कंप्लीशन पर फोकस करना है, डाउट क्लियरेंस पर फोकस करना है, रिविजन पर फोकस करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस पर फोकस करना है, सोसाइटी के प्रेशर को भी हैंडल करना है, कंपैरिजन को भी हैंडल करना है, नेगेटिविटी को भी हैंडल करना है। तुम्हारे लिए जर्नी टफ होगी, लेकिन नामुमकिन बिल्कुल भी नहीं होगी मेरी जान। और तुमने भी I am sure YouTube पर काफी यूट्यूब क्रिएटर्स की वीडियोस भी देखी होगी जो कि एट प्रेजेंट MBBS students हैं, AIIMS Delhi से पढ़ाई कर रहे हैं और वो कहते हैं कि वो क्लास 11th में सीरियस नहीं थे, लेकिन 12th में आकर वो लोग सीरियस हो गए थे और हर दिन को 100% यूटिलाइज करते थे और एक साल की प्रिपरेशन से ही उन्होंने AIIMS Delhi क्रैक करके बताया। तो आप अपने हाथ में एक कॉपी पेन लीजिएगा और सारे रीजंस लिखिएगा जिसकी वजह से तुम्हें बार बार ये डाउट आता है कि मेरा एक साल में AIIMS Delhi नहीं हो सकता, और हर एक उस रीजन पर वर्क करने लग जाइए। जिस भी दिन आप उस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो के देखने के बाद से लेकर जब तक आप लोग अपना NEET 2024 का पेपर देकर नहीं आ जाते हैं, आप हर दिन उन सभी रीजंस पर वर्क करेंगे जो कि आपको AIIMS Delhi पहुंचने से रोक रहे हैं, जो कि आपके मन में बार बार सेल्फ डाउट लेकर आ रहे हैं। सबसे पहले तो दिमाग से ख्याल हटाओ कि मुझसे फिजिक्स हो नहीं पाती है। तुम कोशिश तो करो, मान सकती हूँ कि कुछ टाइप के न्यूमेरिकल्स तुमसे हो ही नहीं पाते, बहुत डिफिकल्ट लगता है, बहुत बार समझने पर भी समझ नहीं आते। फिलहाल के लिए उनको साइड रखकर बाकी सारे टॉपिक्स पर तो वर्क करो जो कि तुमसे हो पा रहे हैं। जब ये सारे टॉपिक स्ट्रांग हो जाए तो इन डिफिकल्ट टॉपिक को देखो कि कहाँ कमी रह रही है। अगर तुम्हें लग रहा है कि इन डिफिकल्ट टॉपिक को समझने के लिए मुझे एक बार शायद से क्लास 9-10 के कॉन्सेप्ट्स को टटोलना पड़ेगा तो टटोलो। अगर तुम्हें लग रहा है एक पर्टिकुलर टाइप का न्यूमेरिकल तुमसे बन नहीं पा रहा है तो वो न्यूमेरिकल किस पैटर्न पर बेस्ड है, उस पैटर्न के 5-6 क्वेश्चंस करो, नहीं हो पा रहा है 10-12 क्वेश्चंस करो, जब तक समझ नहीं आ रहा है करो। बच्चों मेहनत तो करनी पड़ेगी और रगड़ कर मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि इस एक साल में ही तुम्हें 700 टारगेट करना होगा एटलीस्ट। आज से 6-7 साल पहले की बात करूं तो 660 670 वाला बच्चा भी AIIMS Delhi चले जाता था, लेकिन आज देखो 680 वाले बच्चे को भी AIIMS Delhi नहीं मिल रहा है मेरे बच्चे। 700 प्लस तुम्हें आना पड़ेगा तब जाकर वो AIIMS Delhi की सीट तुम ले पाओगे। तो खुद सोचो, एक बच्चा जो कि पिछले 2 साल से AIIMS Delhi पहुंचने के लिए मेहनत कर रहा है और एक आप जो कि एक साल में AIIMS Delhi पर पहुंचने की मेहनत कर रहे हैं, आप लोगों की मेहनत इन 2 साल प्रिपरेशन कर रहे बच्चों के बराबर तो जानी ही चाहिए ना, तभी जाकर तो कम्पीट कर पाओगे। नाम ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, हर एक दूसरा इंसान तुम्हारा कॉम्पिटिटर है, उससे लड़ने के लिए तुम्हें अपनी मेहनत तो दुगनी करनी पड़ेगी ना मेरे बच्चे। तो जिंदगी के सारे डिस्ट्रैक्शंस, सारी नेगेटिविटी, सारे एक्सक्यूजेस को साइड करके खुद से पूछो कि क्या रीजन है जिसकी वजह से तुम्हें AIIMS Delhi ही जाना है, और खुद से पूछो कि क्या एफर्ट्स तुम पुट कर सकते हो AIIMS Delhi जाने के लिए। बायोलॉजी का मैंने ऑलरेडी आप लोगों के लिए पूरा 1 ईयर प्लान अपलोड कर दिया है। मैंने आप लोगों को बताया है कि मेरे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में जब तक तुम्हारा NEET 2024 का पेपर नहीं हो जाता है, हर दिन मैं कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में आप लोगों को चैप्टर वाइज क्वेश्चंस पूछ रही हूँ, ताकि यूट्यूब पर तुम जब भी टाइम वेस्ट करने आओ मेरे क्वेश्चंस देखकर तुम्हें याद आ जाए कि तुम्हें AIIMS Delhi जाना है, प्रिपरेशन करनी है। मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE पर ऑलरेडी मैंने आप लोगों को 500 प्लस PDF file provide कराई हुई है, जहां पर NEET बायोलॉजी सिलेबस से chapter wise, unit wise, biology full syllabus mock test की PDF uploaded है। फ्री ऑफ कॉस्ट तुम लोग पर चैप्टर 500 प्लस क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो। मैंने आप लोगों की जेनेटिक्स जो डिफिकल्ट लगती है उससे रिलेटेड वीडियोस आप लोगों को प्रोवाइड कराई हुई है। सुपर शॉर्ट सीरीज नाम से 50-50 सेकंड्स के शॉर्ट्स अपलोड कर रही हूँ ताकि आप लोगों का क्विक रिविजन हो सके। बहुत ऑब्वियस सी बात है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी बहुत सारे यूट्यूब क्रिएटर्स, ऑनलाइन एडुकेटर्स आप लोगों के लिए वर्क कर रहे होंगे। वो वर्क कर रहे हैं, लेकिन उनके वर्क करने से तुम्हारा AIIMS Delhi नहीं आएगा।
वो वर्क कर रहे हैं, लेकिन जो उन्होंने मेहनत करी है तुम्हारे लिए, उनकी की गई मेहनत पर खुद के एफर्ट्स पुट करने से AIIMS दिल्ली में एडमिशन मिलेगा। तो बच्चों अपने डेली के टारगेट्स बनाना शुरू करिए, बायोलॉजी को सुपर स्ट्रॉन्ग करने पर वर्क करिए। फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स जब नहीं होते हैं तो वो न्यूमेरिकल्स किस पैटर्न पर बेस्ड है, उस पैटर्न पर बेस्ड बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करिए ताकि उस टाइप के क्वेश्चंस पर कमांड आप लोगों की स्ट्रांग हो जाए। अभी से ही detail notes, quick revision notes बनाना शुरू करिए। कोई नहीं रोक सकता तुम्हें AIIMS दिल्ली पहुंचने से। जिस दिन यहाँ पहुंचना तुम्हारी जिंदगी की प्रायोरिटी बन जाएगा, उस दिन से ही तुम अपनी लाइफ में चेंजेस देखना शुरू कर दोगे। उस दिन से ही तुम देखोगे कि तुम्हारे एफर्ट्स अगर यहाँ थे, अब यहाँ पहुंचने लग गए हैं। तो make AIIMS Delhi your priority, 700+ score your priority अगर आप लोगों को साल 2024 के बैच से AIIMS दिल्ली ज्वाइन करना है। Thank you so much for watching this video and if you like it, make sure hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.